भारतिय गैंडे विशेश रूप से एक सींग वाले गैंडे को पुर्वोत्तर भारत के एक राज्य असम के प्रमुक प्रतिकों में से एक माना जाता है असम के एक सींग वाले गेंडों में वैसी ही विशेशताई होती है जैसी कि उनकी सीमा के अन्यभागों में पाए जाने वाले बड़े एक सींग वाले गेंडों की होती है उनके थूथन पर एक ही सींग होता है जो काफी लंबा हो सकता है और उनकी भूरी भूरी तवचा गहराई से मुरी हुई होती है जिससे उन्हें एक अलग रूप मिलता है ये गेंडे शाकाहारी है, मुख्य रूप से घास, पत्ते, फल और जलिय वनस्पती खाते है सास्कृतिक महत्व, एक सींग वाला गेंडा असम के सास्कृतिक तानेबाने में गहराई से समाया हुआ है इसे अक्सर पेंटिंग्ज, मुर्तियों और वस्त्रों सहित पारंपरिक कला रूपों में चितरित किया जाता है गेंडे को असमिया लोग कताओं और परंपराओं में इसके महत्व को प्रदर्शित करते हुई लोग मृत्यों, गीतों और कहानी कहने में चितरित किया गया है असम में विशेश रूप से काजी रंगा राष्ट्रिय उद्यान और मानस राष्ट्रिय उद्यान जैसे सनरक्षित शेत्रों में सनरक्षन पहलों ने उनके सनरक्षन में महत्मकून भूमिका निभाई है इन पाकों ने गैंडों की आबादी की सुरक्षा के लिए सक्त अवैच शिकार विरोधी उपायों और आवास सनरक्षन रंणीतियों को लागू किया है काजी रंगा राष्ट्रिय उद्यान एक यूनेस को विश्व धरोहर स्थल विशेश रूप से एक सींग वाले गैंडों के सफल सनरक्षन प्रयासों के लिए प्रसिद है यह दुनिया में भारतिय गैंडों की सबसे आधिक आबादी का घर है समुदाय की भागीदारी और समर्थन के साथ पाक के समर्पित सनरक्षन कार्यक्रमों में असम्में गैंडों की आबादी में सुधार और वृध्धी में योगदान दिया है असम का एक सींग वाला गैंडा महान सांस्कृतिक और पारिस्थितिक मेहत्वा रखता है यह क्षेत्र में एक प्रतिष्थित प्रजाती है और असम में वन्यजीव सनरक्षन की प्रयासों का प्रतीक बन गया है चल रही सनरक्षन पहल का उद्देश्य उनके आवासों की रक्षा करना, अत्रों को कम करना और असम में एक सीन वाले गेंडों के तीर्थ कालिक अस्तित्व को सुनिश्चित करना है अधिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें